उत्तर बंगाल में पिछले दो दिनों से हो रही भाड़ी बारिश के कारण मानंदा नदी का जलिस्तर काफी बढ़ गया है नदी पूरी उफान पर दिख रही है इसके कारण नदी के तटिये किनारे में रहने वाले लोग काफी भैवित है लोगों को डर सता रहा है कि नदी का जलिस्तर बढ़ता है तो पानी उनके घरों में घुश सकता है फूलबारी मानंदा बैरत छेतर में तीस्ता मानंदा और बलासन नदियों का पानी खत्रे के निसान से उपर बह रहा है फिलहाल जलस्तर को नियंतरन करने के लिए मारंदा बैरेच के कई गेट खोल दिये गए है भारी बारिश के कारण तीस्ता नदी उफ़ान पर मंडराया बाड का खत्रा जलढा का छेत्र में यल्लो आलट जारी उतर बंगाल के कुछ हिस्तों में भारी बारिश के कारण तीस्ता नदी में जलस्तर बढ़ रहा है नदी का जलस्तर बढ़ने से कई सिचाय विभाग ने NH-31 जलढाका के संग्रक्षित और और संग्रक्षित छेत्रों में यल्लो आलट जारी किया है शुक्रवार शुभा छे बजे जल्पायगुडी गाजल डोबा बैरोस से 1550 दसमलो 56 क्यूमेक पानी छोड़ा गया है जलपायगुडी सिचाई विभाग के अनुसार रविवार शुभा नौ बजे फिर से जलपायगुडी गाजल डोबा बैरत से 1827 दसमलो 96 क्यूमेक पानी छोड़ा गया मौसम भिभाग के पूर्णा अनुमान के मुताबित सुकरवार सुभष से उत्तर बंगाल में जलपायगुडी के गरच के साथ बारिश होड़े है नदी का जलस्तर बढ़ने से बाढ़ का खत्रा मंडराने लगा है विशेश कर नदी की तटिय छेतर में रहने वाले लोग काफी आतंकित है हाला कि प्रसासन किसी भी इस्थिती से निपटने के लिए पूरी तरीके से तैयार है के तपाई जी एनेम अथवा बी एस्सी नर्सिंग गरने सोचनों देचा तेसबये चंपासरी सीशा बारे इस्तीत अदान इंस्टिट अफ नर्सिंग आन साइन्स मा आउन होज जहां तपाईले तीन वर्षमा जी एनेम र चार वर्षमा 100% प्लेस्मेंट को साथ मा बी एस्सी नर्सिंग गरना सक्नों होने छ सिली गुडी के फोल बाडी स्थे महाराजा अकरसिन अस्पताल में आपका स्वागत है 80 से अधिक समर्पित डॉक्टरों और कर्मचारियों की एक टीम के नेत्रित्व में 300 से अधिक पेशेवरों की एक नर्सिंग द्वारा समर्थित हम प्रत्येक रोगी को निकट रूप से देखभाल और व्यक्तिकत ध्यान प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध हैं 120 से अधिक बिस्तरों के साथ हम अपने रोगियों के स्वासों बढ़ावा देने के उद्देश से व्यापक चिकित्सा सेवाय प्रदान करते हैं महाराजा अग्रसेन होस्पिटल फूलबारी सिली गुडी